वेलकम टो माई किचिन हम नूडल्स को बॉयल करेंगे यह 100 ग्राम नूडल्स हैं इसमें डाल दें हजबे जायका नमक या थोड़ा डाल दें नमक ताकि नूडल्स के अंदर तक फ्लेवर आ जाए अब हम टेमपे को पकाएंगे तो जो मैंने टेमपे इस्तमाल किया है वो मैं हम फ्लेवर यह देमपे 3 já 4 Cup इसे श्र्यक्रेन एक मिनट तक अब हम इसमें डालेंगे 1-2 कव दही 29 قषक we då Him इसमें मसाले ढाले गे, तो हसबे जायका नमक डाल दें, नमक हसबे जायका Salt टेस्ट, इसमें डालें जालें इतलामे चादा चोड़ा चमज और धनियाँ पाउडर एक छोड़ा चमज वन टीस्पून कोरिंडर पाउडर, भाफ टीस्पून रेड पेपर एक छुड़ा चमच आरगेन हो वन टीस्पून आरगेन हो इन सब को हम पकाएंगे इतना पकाना है कि सारे फ्लेवर्स टेमपे के अंदर चले जाए और दई सूख जाए और तेल रिलीज हो जाए टेमपे से तो इसको हम अच्छे से भूनेंगे इस रेसिपी में टेमपे इस समाल करें क्योंकि टेमपे को आप जितना पकाएंगे ये टूटे का नहीं क्योंकि ये स्ट्रक्चर होल करता है ये नूडल्स बॉयल हो गई है इसको हम झान लेते हैं तो इसे ज्यादा ना पकाएं नूडल्स को अब ये टेमपे को अच्छे से फ्राइ कर लें जब तक दई सूख नहीं जाता और इससे तेल रिलीज नहीं होता तब तक इसको अच्छे से बून लें और टेमपे के अंदर तक दई का फ्लेवर चाहेगा tempay protein है तो दही में electric acid होता है तो वो अच्छे से गलता है tempay को तो ये पक गया है ये दिखें dry हो गया है अब हम इसमें डालेंगे 2 टेबली स्पूम बटर और अब हम इसमें डालेंगे 4 लेसन की कलिया 1 हरी मिच 4 गारलिक किलोव्स 1 गरीन चिली तो इसे अब हम पकाएंगे, बूनेंगे, जब तक लेसन और हरी मिच पक नहीं जाती इसे क्या होगा, टेमपे के अंदर लेसन और हरी मिच का भी जायका आ जाएगा इसलिए साथ में बूनें, तो अच्छे से से बून लेते हैं, चार से पांच मिनट तक तो इसे लेसन की अच्छी खुश्पू आ रही है, हरी मिच भी पक गई है तो अब हम इसमें डालेंगे, शिमला मिच, गाजर, प्यास 1 by 4 cup है, 1 by 4 cup कैरेट, 1 by 4 cup कैपसीकम, 1 by 4 cup अनियन एक चोधाई कप गाजर, एक चोधाई कप शिमला मिच, एक चोधाई कप प्यास सब को भून लें high flame पे 5 मिनड़ तक ताके सबजीयों को थोड़ी करंची रहें और पकी हुई भी हो अब हम इसमें sauces डालेंगे तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे 1 tablespoon sweet chili sauce 1 tablespoon sweet chili sauce और इसमें डालेंगे 1 tablespoon balsamic vinegar अगर आपके पास white vinegar है तो आप वो भी इस्तमाल कर सकते हैं इसमें अब हम डालेंगे 1 tablespoon dark soya sauce अगर आपके पास light soya sauce है तो आप वो भी इस्तमाल कर सकते हैं तो अब हम इन सब को पकाएंगे sauces को पकाना बहुत जरूरी है vinegar और soya sauce को तो इसे अच्छे से भून लें 4-5 minute तक ताके sauces का flavor tempay के अंदर चला जाए तो इसे मैंने भून लिया है 2-3 minute तक अब हम इसमें डालेंगे उबली हुई noodles जो मैंने छान के रखी हैं तो ये देखें अच्छा color आ गया है सबजियों के उपर sauces की वज़ा से अब हम इसमें ये noodles डाल देंगे तो इसमें ये noodles डाल दें और इसे 1 minute high flame पे पकाएं सारी चीजों को high flame पे 1 minute टॉस करें mixing करें बस ये 1 minute के पार ready हो जाएगी saav करने के लिए तो ये देखें मैंने इसकी अच्छे से mixing कर लिए और color भी अच्छा है बिलकुल बादारी noodles लग रही है तेस्ट भी इसका बहुत अच्छा है थेंक्यू फॉर वाच्चेंग प्लील लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ये व्यूज मेंटर से लॉड प्रेस बेल आइकन बटन गंटे के बटन को जरूर दबाएं फिर मिलते हैं एक नहीं वीडियो में अपना ख्याल रखें थेंक्यू फॉर वाच्चेंग यमी टेंपे नूडल सार रेडी तो एंज्वाइब थेंक्यू प्लील लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब थेंक्यू